रेडियो नौइडा लोकमंच 91.2 एफेम पर मैं विनोश सर्मा आपका अस्वागत करता हूँ हमारा खास कारकम नौइडा 2021 यह उन लोगों को समर्पित है जिन्होंने नौइडा से नाता जोडा नौइडा में आकर उन्होंने अपना बसेरा किया और इस सहर से उनको प्यार है आज हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं ब्रिगेडियर प्राणाधार गौड से जो आर्मी में रहे और उन्होंने विभिन इस्थानों पर काम किया देश की सेवा की अपने इस्टूडियो में मैं उनका स्वागत करता हूँ गौड साब नमस्कार गौड साब यह बताईए कि आप नौइडा से जुड़े हैं लेकिन नौइडा जुड़ने से पहले आप मुझे यह जरूर बताईए बच्पन से कि कहां से आपकी बैक्ग्राउंड है और किस तरीके से आप सेना से जुड़े हमारे सुरुताओं को जानकाई दीजे शर्मादी में हम लोग मेरत के रहने वाले हैं मेरत के बाती हैं और मेरी पैदाई इस मेरत में होई मेरे पिताजी भी थाँज में है और जब मेरे पिताजी थाँज से रेटाइर हो तो हम में मेरत केंटोनमेंट में एक बंगला दिया और हम जहां पे मेरे चाँज से इस बंगले में मेरत में हम रहें तो हमारी परहाई, लिखाई, सब कुछ यही हुई मेरट में और यही बड़े हो हैं और यहां से तिर हम लोग ने वाज में चल गा क्यूंकि हमारी पौज के एक वाजी ट्रेडिशन था हमारे वाजी एक ट्रेडिशन थी यहां से परहे हम फौज में लोग बहुफरी परहे हम स्तिन धाय क से झाजी में और भाई नियो परग चल आज़ कंसे एर में आपने फौज जॉइन किये थी एतšu अधनищा मैं ते यत ब मैंदे है शर्म जी पहुज में छोक जच झाला था मैं माई ते दूम मुझे मझे खुमिशन मिला गौर खा रडमिच क मुझे करच मिलाόग जेती है भारत ते वे पहने में बड़ी सरा थे तो उच में मुझे खुमिशन मिला जे और बस कमिशन मिलने के बाद मैं परिकत्र की जड़ाई में पुंच जेनके में पुंच जे सेक्टर का वहाँ पे मेरी रेजिमिन पुंच में पुंच में हमने जंग में शामिल रहे और बड़ा अच्छा काम किया मैं इंखम, जेरी पल्टन अटैक में गई हम लोगे ने कुश्मन के बोस्ट को गच्चर किया उस अटैक में मुझे शोट भी लगी मुझे इखायल गई ने दोनों पेरों पे अप श्प्रिंटर लगेखे तो इस अटैक में गई होगया का और अब अब अच्छा काम हम लोग सब्सक्राइब करते हैं कोई ऐसा च्छन भी आया जिसमें जिसे आज आप याद करते हैं और घर्व से मतलब अपने परिवार के साथ सेयर करते हैं कोई ऐसा च्छन हमारे सुरूताओं के साथ आज बताना चाहेंगे अपने देश की शेवा करने का मुझे मौका मिला और मैं बिल्कुल फ्रंट लाइब के मुझे खुश पिश्मती से मैं इकतर की जराई में चामिर हो सका और उस जराई में अप्लोगें पड़ी पहादुरी से खाम किया और हमने यादे है की हम लोग राज में良गर कैशे ॹनी पोजिशन से मेरी कमपनी और मेरे साथ के ज JJOSAF ही लोग से और हम लोग कैसे पहाड से नीजे रुपर जाते और इसमें इसके कात साथ मुना रभावी होईधी नावारी जो नाई पाकिस्तान के तरफ से बोला बारी चल रही थी फारी हो रही और पाकिस्तान की तरफ से mmg घा हमारे उपर आ रहा हा रात में और खो हम लोग आगतें रहे हैं हम हम लोग पास्ते आरते पडर रहे थे कुछ की तरद और वहाँ पर पोच्च के नदीब चब हम पोचें तो हमारे वे हमरे साथियों को भी गहाद पहुचा हमारे घ़ा पोचा हमारे नफेन будете हमारे साथ के कई जमान भाइब हमारे साथ कीथ को पहुचा थमरे जिसान जो नोगों ने अपनी खुक्रिया निकाली को निकाला और आयो गुर्खाली की तेखा हम लोगों ने तुश्मन के पोस पर चार्ज किया और उसके हम नेकबदा किया हम जब पोश पर पहुँचे इस पोश का नाम तो शुकनागन था, वात्रों से हमने इसका नाम शांतराम रह दिया तो जो आपकर हमारा इस लड़ाई में काम आया जिसकी में बात कर रहा था, इसका नाम शांतराम था हम जब वहां इस पोश पे पहुचे जुश्मन वात्भण चुगा था और हमारे को पांच दुश्मन की बोडी इस पोश पे मिली और बहुत पारा अचला हत्यार दुश्मन फोड़ के चला था यहां तक की अपना उन्होंने रात का इनर भी नहीं किया था, उनके खाना भी प राजमा जाल की तब जीत की और सारी सोज वहीं ठोड़ के हो लोग भाग ख़ड़े हुए और हम लोगों ने वह पोश्ट कैप्चर की और कैप्चर करने के पाद पिर हमें यह तो अटा चला इस पुनन इसकी बगन वाली पोश्ट है वह भी खाली हो गई है वह भागिया व इजाज़त थी कि वह पोश्ट हमें लगता है खाली हम उसको भी कैप्चर करना चाहते हैं तो उन्हों ने कहाँ एक दम आप चली हमारे के प्रमांटिक ऑफश्ट से नहों का ज़ते कई उन्हों ने कहाँ जली आप इस पोश्ट को भी कैप्चर कर लो तो हम पॉर्ण अविन वकूर्ण खुब एक और मुबारक पे हमने थी पायर सपॉर्ट अटिलेरी का मांगा और उस आप जलि एक जान में उसको भी का भूना जो तो यह हैं रगाव लॉग को न्युव लेर्ग उडितले का वाण जागा भाण जो यह जो यह जो हाता है ज्लाय का जेड़ा का माहौल और में उस ताइन पे मेरे चाल से 20-20 साल का था उसमें पुर पुरे जोश में और जब दुश्मन के और अपने पायर की पूरी आप अब दाजा लगा सकते हैं कि छारों तक शरब चरब से पायर हो रहा है और उसमें आयो बुर्खानी की आवाज आ रही है और का उल में आप अपने आप इमेजिन करें कैसा यह माहौल था यह मेरे दमाद में मेरे जिसम में में अभी तक यह बिलकुल ताजा है और मैं बड़े वड़े गौरव से कहता हूं कि हमारी पूर इतनी हादू है कि हम कुछ भी काम कर सकते हैं तो जिस समय यह जीत आपने हांस इन किलकी दी कबजा किया था उस समय आपके पिता जी थे उससा पितिकरिया क्या रही उनकी परिवार की तरफ से उस समय मेरे पिताजी तो उस ताइम पे जब मेरे पिताजी रेट कर दो चुके थे और वो यहीं पेरट में थे उनको पुरा दुश्वात था वो हमेशा यह कहते थे कि मेरा स्पेटा बहुत पहादूर है और यह इस लडाई में बुरूर अच्छा काम करके दुखाएगा मेरे माता भी कुछ परिछान जी नलाई है और मेरा बच्चा गया हुआ है बड़े भाई भी शामिल थे इस लडाई थे जो परीबार से जो 3 भाईयों पाइयों तेन लड़कों में जो नराई में शामिल निह मा흥 भोड़ी अज्रेat शामिल citizen मेरे प्ताजी कहते हैं कि नहीं यह हमारा खांदानी के शाह है हमेशा हमारा कांदानी थेश की रक्षा के लिए तर रहा है तो तो नो कोई सक्त में है कि मेरे बच्चे दोनों इस लड़ाई में बहुत बादिरी से काम करें जी और वॉटे में हम दोनों भाईयों में बड़ा जब आए और नोड़ा में आपने क्या देखा पहली बार और कैसे आपका नोड़ा आना हुआ नोड़ा में एक बार शर्मा जी मुझे ख़बर में थी कि नोड़ा में आर्मी का एक आर्मी वेलफेर हाउजिंग तो मैं शतार मयादन था कि शेी खट्र अगा लुग सब्रातर कर ऑद यह न – दिआयो को बन वारिया को है में शतक्र रहे बनाया उगा था और लोईडा बन वसी फेवे वोगना है कि जात्र आते सब्सक्र वह दो को में फट्राइब से अचल कने कंट lange video show सेक्टर 29 और 28 में कोई काम नहीं था, सेक्टर 37 में उस चाहिन पर कुछ मकान बन रहे थे, और को सिबिल सोसाइटीज में काम चल रहा था, लेकि रहे कोई नहीं रहा था, भाभे शर्मा थे, गाउन लोगों से मेरी बोला चाथ हुए गाहों से बहुत पारे, गाउन लोगों तो वो लिए पहली अख्टा बजार था, उसमे किषी तफी दुखाने हुए और किप्टी दुकान बजमा से चाहिन formर्द नहीं कि चीज़ कोई नहीं कि तफी पर से क तक्छी दुकाने कि उसमें क forgol T дादा स्ट श्भारा पंदरा को दिबाने से वहाने सिए अरोला हरोला मेरा परिवार आया सेक्टर 29 तसकत तैयार हो गया था मुझे घर अलोट हो गया तो मेरा परिवार मेरा परिवार मेरी वाइस दिल्ली उनिवर्सिती में असुचिये क्रोफेसर पनाती थी तो हम लोग एंचेश कुटे चोटे थे मेरी बेटी आर्मी स्कूल दिल्ली में पढ़ रही थी तो हम लोग इस स्ट्र श्राइट उस्ट तो वहां उस टाइम पर किया हम आए तो सेक्टर 29 हमारा उसके गुलमोर एंक्लेव में हमारा उसके गुलमोर एंक्लेव कहते हैं अब उसके को वेचियंद थापर एंक्लेव कहते हैं वहां पर हम लोगों को मकान मिला था तो कुछ ताइम पर यह था कि शड़कें भी नहीं थी पूरी कशी शड़कें थी पानी की और बिजली की भी विवस्था खीज पर नहीं हुई थी मेरे को याद है कि हम लोगों ने खारा पानी आता था वहां खारा पानी उन दिनों आता और विजली भी नहीं थी और मेरे को याद है कि मैंने विजली के जो विजली करके जो लोग है उन लोगों के साथ मिनाफ करके पुछ्टाइन पे टाइरेक्ट में पॉल से लेके और अपने घर में विजली का इंतजाम करवाया था करें हम लोग वसमस आपने जाती मैं वरी वाइट इन फथम्र चाह spawn पाना रही पानी हमारे बास पानी लोग करवार फस्टेय मेरे ँजली जाती लोग कारके की हमारे तीघ यह बहुशरा वेरी मैरे वाइट एल फ़ली करटी पां लोग बुली क्ल्म पानाव यह फिया कि और वो शड़कें कच्छी भुक्ती अपाली नहीं थी और दिल्ली जाने के लिए सिरफ एक ही रास्ता हुआ करता था वो निजामुदीन प्रिज से जाया करते थे हम लोग और पत्ली पी एक सिंगल लेन रोड हुआ करती थी जो और एक पिछ निजामुदीन के उपर एक प्र अब बहुत कम लोग के गाओं अभी भी वही थी उनके जहां पर जो जी आईपी ऐसा एरिया था वहां पर एक नर्सरी थी और उच्छे आगे जो चोटी एक मौल है चैटिटल मौल या जो भी वहां पर नर्सरी हुआ या दो नर्सरी हुआ कर ती ती लोग दिली से और आज पाज से ना को से ना के जहां से पौदे फूल के पौदे और भल के पौदों को खरीच से ले जाया करते ते यह मुझे याद हैं वहां पर कोई मौल चौछ जोगवा करता था खुला इलाका साथ शेटी हुआ करती थी और अब अटा मार्किस थी सेक्टर 18 का कुछ नहीं ता सेक्टरीटीन में उस टाइम पे घरम पैलेस फोल के एक ही पिक्चर हॉल हुआ करता था जिसका नाम पैलेस होता था तो हम लोग कभी करती वहां जाके कुछ पिक्चर पेशने चले जाते थे श्याम को तो इस परिके का महौन था मतलब बढ़ा इसे बोलते हैं कि बढ़ा रू हमें बड़ी दाव वालों के साथ बड़ी अच्छी हमारी रिलेशन्शिक हुआ करती थी हम लोग बात बात करा करते थे जी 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 और आगते आगते बस वो गाउन लोगों ने अपनी जमीन बेच बेच कर इदर उदर चले गए और अक्ता जो गाउन वहां वो भी अब लो विक खतम होता गया लोगों सभलने मार्कें बनानी शुरू पर भी अच्छा एक्डा हमारे सामने इस थ्यू अफ रहां हंच तड कर दीजितन वी हैं वह हमारे सामने बफ यह हैं और आठसे और यह आपका यह बंगया आपका डीए बंगया जीय और इक ऑल और आपका दिली के लिए खुलिया और यह तारी तरख्यां जिसली भी होई यह मेरे सामने देखते हूं बन गो पहले भार गाए थैंग तो कोई सादन बहुत कम थे गाने के लिए बहुत कम बसे ती प्राइवेड बस वा करती थे और रोड़ वेस ती एक आदुर दो तीन बस चला करती थे प्राइवेड बस जाने चलती थी और बड़ा मुखिर हुआ कर था दिल दी जाना, नौईडा से बाहर जाना या कहीं भी जाना, रिक्षे पर जाया करके से आटो नहीं होती थी, टैक्सी नहीं होती थी, उसके बाद आप से आप से टैक्सिया, आटो आने लगे, टी एंडी हो गया, लोग पस में लगे, नौईडा में पवात्षा नगा की तरक्ती हुई, तीन चीजों में मुझे जो अभी तक गिला हो है, उसमें एका है कि नौईडा में एक वो जो नाला है, वो नाला अभी तक हमने बड़ी कोशिश की, नौईडा अथारिटी में, बड़े हमें चिथियां हमारे लोकल, जो ह अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है, वो वैसा का वैसा ही है, और हैंस के लिए बहुत बड़ा है, दूसरा ये गार्बेज का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम नौईडा में रहा है, वो अभी भी हम लोगों ने बड़ी मोहीं शुरू की थी कि अपना गार्बेज को अच्छी बड़ा गड़ा था, उसके पीछे जो नाले में पुरा गार्बेज ठैका वाका वाका में हमने एक हर यारा जार्डन बनाया, मेरी वाइफ में बहुत बड़ा काम किया, वो उसको हर्यानी में तबदील किया, वहाँ पर हम एक छोटा सा सोशल काम भी करते थे, मेरा किताब मेरी वाइफ में एक काम शुरू किया, वहाँ पर जहां पर की, नीचे वाले तफके के लोग, बच्चे, स्कूलों, गाहों में जो पढ़ते थे, वो वहाँ पर आके पढ़ें, उनको हम मदद दे सकें किताबों, किताबें और लिखने पढ़ने की चीजे मोहिया कराएंग, मेरी वाइफ में बहुत वहाँ पर काम किया, बहुत दिनों तक काम किया, और दूसरा एक ये गार्विश का प्रॉब्लम था, और ये नाले का प्रॉब्लम था, और तीसरा था कि हमारी सोसाइटी में जबीन पब्लिक लैंड, जो कि कोमन यूज के लिए थी, वो जगाएं थी, वो लोगों ने आके पिर उन जगाओं को हक्या लिया, और उनको तिवाल चात विवारिया करती, और बच्चे खेला करते थे, और जो फंक्शन्स के लिए इस्तबाल करते थे, हम सब लोग, वहाँ पे लोगों ने फेंस लगा दी, बाड़ कर ली, अपना इलाका बना हमारे को यह तीम मोटी चीज़ें हमें परःशाद अभी तक करती हैं, और हम जे चाहते हैं कि उतकरा थ्वरा सा नौयडा हम लोग चितरे भी नौईडा वाशी हैं, वो लोग और नौयडा कोरिकी हैं वो लोग इन जीज़ों की तरफ करा थ्यान दें और इन चीज़ों को एक भाद की और भी अच्छा रहने के लिए शहर अभी भी भी मैं ये कहता हूं कि इंसियार में और इदिली में गादियाबाद से लेकि नॉइडा तक नॉइडा से अच्छा दिया फुट ही नॉइडा से भड़िया रहने के लिए पशने के लिए एक सबसे बड़िया एक जगा है और हमें बड़ी खुशी है बहुत फक्र है अपने नौइडा पे और हम यह चाहते हैं कि नौइडा और अच्छी तरीके से निफ अच्छा हो और तरक्षी करें और एंचियार इवली में एक नमूना बन के दिखाए कि यह एक रहने के लिए पचने के लिए सबसे अच्छा इलाका है और नौइडा अकॉरिटी ने भी इस तरह बड़ा काम किया है और सड़के मगैरा फिचली सड़के पानी को भी अब काफी हद तक इंप्रूब कर रहे हैं क्योंकि गंगा का पानी भी आना शुरू हुआ दूशे भी कुछ तरक्षी हुई पानी में तो काफी इंप्रूब्मेंट हुआ नौइडा में हमें बड़ी खुशी है कि हम एक ऐसे तरक्षी शील शेहर में बहे रहे हैं और वहला कुछ है इसी बीच मैं बताना भूश्या कि ग्रेटर नौइडा भी हमारे देख से ग्रेटर नौइडा लोकमंच 91.2 FM को समय दिया और आपने अपने केरियर से जुड़ी चीजें नौइडा से जुड़ी यादों को हमारे सुरुताओं के साथ बताया आपका सब बहुत बहुत धन्यवाद थैक्ट्यू नहरबानी हमें तुझे बड़ी कुशी है कि मैं आपके प्रोग्राम में शामीर को सखा हूँ दैन्यवाद